Hello friends, good evening, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, डेली शाम को सात बजे टाइम होता है GK Booster Test का, यानी कि मॉक टेस्ट का, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। ये दोस्तों GK Booster Test का पार्ट फोर है, इससे पहले थ्री पार्ट हो चुके हैं। जो हमारे नए स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े उनको बता दें कि डेली शाम को सात बजे GK Booster Test आयोजित होता है, जिसमें पचास क्वेश्चन रहते हैं, जनरल नॉलेज के मिक्स जीके रहते हैं, इसमें सारे क्वेश्चन कवर किए जाते हैं और जो कि आपके आगामी एग्जाम होने वाले जैसे रेलवे, एनटीपीसी, एसएससी, लेखपाल भर्ती, शिक्षक भर्ती और कोई भी अन्य वनडे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है। तो आप इस टेस्ट में डेली पार्टिसिपेट जरूर किया करें। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको ऐसी ही नोटिफिकेशन मिल सके। और दोस्तों आपको पता है एक लाइक आपका हमें काफ़ी मोटिवेट करता है, तो फटाफट से इस वीडियो को एक लाइक कर दे दोस्तों। और सबसे पहले दोस्तों आपको शेयर करना है इस वीडियो को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें। तो सबसे पहले दोस्तों लिंक कॉपी करिए और पेस्ट कर दीजिए अपने सभी ग्रुप में, जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुप, जितने भी ग्रुप में आप स्टडी ग्रुप में जुड़े फटाफट से शेयर कर दीजिए। और देखिए दोस्तों इस पीडीएफ, इस आंसर शीट के लिए अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल में आपको Online Study Point सर्च करना है, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, ऐसा लोगो आपको मिलेगा और आप टेलीग्राम इंस्टॉल करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपको देखिए एक मोटिवेशनल शायरी भी बोल देता हूं ताकि आप लोग मोटिवेट होते रहें। देखिए दोस्तों, कोशिश के बावजूद हो जाती है कभी हार, हो के निराश मत बैठना मेरे यार, बढ़ते रहना आगे हो जैसा भी मौसम, पा लेती मंजिल चींटी भी गिर गिर कई बार। सो दोस्तों आपको निराश नहीं होना है, अपनी तैयारी जारी रखनी है, वैकेंसी आएगी, आप लोगों की जॉब पक्का लगने वाली है। ठीक है, चलिए उससे पहले दोस्तों हम बता दें आपको कि हमारे GK Booster Test थ्री के जो टॉपर हैं, देखिए नंबर वन पर हैं अंकित सिंघानिया जी, सेकंड नंबर पर है शंकर के रॉय, सविता दास, रवि मल्होत्रा और किरण झूरिया। आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो, काफ़ी अच्छा आपने प्रयास किया। देखिए दोस्तों अगर आप भी डेली पार्टिसिपेट करते हैं तो आपको नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट जो क्लास हमारी होगी यानी जीके बूस्टर का जो अगली क्लास होगी, इसमें भी आपको ऐसी नाम डिस्प्ले होगा, तो आप लोग भी पार्टिसिपेट करें, अपने सभी दोस्तों को बताएँ दोस्तों ता-, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सके। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए थॉट्स ऑन पाकिस्तान किसने लिखा था, यानी थॉट्स ऑन पाकिस्तान के राइटर कौन है। प्रत्येक क्वेश्चन में मिलता है आपको दोस्तों पाँच सेकंड का टाइम, तो फटाफट से सभी लोग आंसर देंगे। थॉट्स ऑन पाकिस्तान के राइटर, वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया, आप सभी का राइट आंसर है। थॉट्स ऑन पाकिस्तान किसने लिखा है? Doctor Bhimrao Ambedkar ji, option B correct हो जाएगा, जो कि भारतीय संविधान के जनक माने जाते हैं। ठीक है, देखिए जवाहरलाल नेहरू की फेमस बुक है, उसका नाम बताइए आप लोग। जवाहरलाल नेहरू की फेमस बुक, अपने जो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, इनकी बुक थी भारत की खोज यानी डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों अबुल कलाम आज़ाद, इनकी फेमस बुक कौन सी है आपको पता होगा, इंडिया विंस फ्रीडम। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, इंडिया विंस फ्रीडम काफ़ी फेमस बुक है। ठीक है, तो थॉट्स ऑन पाकिस्तान किसने लिखा है? बी आर अंबेडकर। सभी लोगों ने राइट आंसर दिया, तो वेरी गुड दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए, विश्व का सबसे ठंडा स्थान बताना है आपको। फटाफट से आंसर देंगे जल्दी जल्दी।
वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बरखोयांस्क जो कि रूस में स्थित है, विश्व का सबसे ठंडा स्थान है। रूस की कैपिटल क्या है? रूस की कैपिटल बताइए फटाफट से। और रूस के वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है, प्राइम मिनिस्टर कौन है, फटाफट से बताइए। व्लादिमीर पुतिन है रूस के वर्तमान में प्रेसिडेंट, ठीक है। और रूस की कैपिटल क्या है? मास्को। मास्को जो है मास्कोवा नदी के किनारे स्थित है। तो ये एक्स्ट्रा फैक्ट भी, फैक्ट भी आपको याद करते चलना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड से उससे पहले दोस्तों देखिए, जीके की एक स्पेशल पीडीएफ है जो कि इसमें जीके का पूरा निचोड़ है। अगर आप डेली प्रैक्टिस देते हैं तो इस जीके पीडीएफ को जरूर पढ़ें। इसके अलावा आपका स्कोर इससे पढ़ने के बाद काफ़ी अच्छा हो जाएगा। इस पीडीएफ का नाम है जीके ब्रह्मा, जिसमें कि इसमें सब कुछ ऐड किया गया है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, साइंस, इसके अलावा मॉडल पेपर और करंट अफेयर्स भी ऐड किया। इसकी कीमत मात्र उनचास रुपये। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप परचेज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी बुक है, आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, महात्मा गांधी ने किसे मिनी स्विट्जरलैंड कहकर पुकारा है? अपने महात्मा गांधी जी थे, भारत के किस शहर को मिनी स्विट्जरलैंड कहकर पुकारा है, बताइए फटाफट से। मैं आपको बता देता हूँ, इसको जो है कसौली भी बोलते हैं, ठीक है, कसौनी, ये अल्मोड़ा में आता है, ठीक है। अल्मोड़ा को मिनी स्विट्जरलैंड यानी कसौनी को मिनी स्विट्जरलैंड कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा देखिए, प्रतिवर्ष उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? यानी कि प्रतिवर्ष consumer rights day, world consumer rights day कब मनाया जाता है, फटाफट से बताएंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम पूछा गया है, बताइए फटाफट से। जितने नए स्टूडेंट जुड़े हैं फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों, आपका एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेट करता है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट शेयर कर दीजिए दोस्तों। कल जो है मैं बोला तो 2000 स्टूडेंट लाइव रहे, तो 2000 नहीं हुए थे, केवल कल 1000 ही हुए थे। तो आज आपको ये रिकॉर्ड दोस्तों प्लीज़ सपोर्ट करिएगा, 2000 लोग आज लाइव होने चाहिए। तो फटाफट सबसे पहले वीडियो शेयर कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग फटाफट शेयर करिए। तो ये राइट आंसर क्या हो जाएगा, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे 15 मार्च को, ठीक है। अच्छा, भारतीय राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ पे बात हो रही है विश्व उपभोक्ता दिवस की। आपको बताना है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, बताइए फटाफट से। चलिए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सी नदी भ्रंश घाटी से बहती है, यानी कि रिफ्ट वैली से होकर कौन सी रिवर नदी बहती है? भ्रंश घाटी, रिफ्ट वैली से होकर, बताइए फटाफट से, आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है। वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया, आपका प्रयास काफ़ी अच्छा है, बताइए जल्दी से। वेरी नाइस दोस्तों, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, राइन नदी है। भ्रंश घाटी होती क्या है? भ्रंश घाटी ये क्या होती है? देखिए दोस्तों, आपको मैं बता दूं, भ्रंश घाटी इसको कहते हैं जब दो भ्र-, दो भ्रंश रेखाओं के बीच एक चट्टान जो है एकदम नीचे की ओर चली जाती है, तब इसको भ्रंश घाटी कहते हैं, ठीक है। और भारत में जो रिफ्ट वैली से होकर प्रमुख नदियां बहती है वो नर्मदा और ताप्ती। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, किस विटामिन को एंटी स्टराइल फैक्टर कहा जाता है? किस विटामिन को एंटी स्टराइल फैक्टर कहा जाता है? फटाफट से बताइए, सभी लोग राइट आंसर देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िए दोस्तों और फटाफट से बताइए। Very nice, option C alpha tocopherols, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर है। विश्व मौसम संगठन यानी कि वर्ल्ड मीटेरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय जल्दी से बताएंगे। सभी लोग काफ़ी अच्छा प्रयास कर रहे हैं, सभी के लगभग आंसर राइट हो रहे हैं, बताइए। वेरी गुड दोस्तों, सही है आपका आंसर, जेनेवा, ठीक है, स्विट्जरलैंड जेनेवा में स्थित है विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय। इससे पहले भी मैं कई बार इसकी डिटेल्स बता चुका हूँ, वर्ल्ड मीटेरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपको कई बार बता चुका हूँ। देखिए जो इसका हेडक्वार्टर है वो जेनेवा में है और देखिए इसके जो वर्तमान में प्रमुख हैं वो कौन है? वर्ल्ड मेटेरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के वर्तमान में प्रमुख कौन है? तो ये है गेरहार्ड एड्रियन, गेरहार्ड एड्रियन है, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1950 में हुई थी विश्व मौसम संगठन की स्थापना, ठीक है, 23 मार्च 1950 को। अगला क्वेश्चन, रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? भारत में रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? फटाफट से बताइए, कमेंट बॉक्स में सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा आंसर करेंगे। वेरी नाइस दोस्तों, वेल डन। चलिए बड़ौदा में स्थित है, ठीक, गुजरात बड़ौदा में रेलवे स्टाफ कॉलेज स्थित है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, सत्रह सौ ईस्वी में स्थापित फोर्ट विलियम की परिषद का पहला अध्यक्ष यानी फर्स्ट चेयरमैन कौन था? बताइए जल्दी से, आपके स्क्रीन पर चार ऑप्शन दिए गए, फटाफट से बताइए। सत्रह सौ ईस्वी में स्थापित फोर्ट विलियम की परिषद का पहला अध्यक्ष कौन था? वेल डन दोस्तों, बहुत बढ़िया, सभी लोग राइट आंसर दे रहे हैं। Option C sir Charles Eyre, ठीक है, चार्ल्स अय्यर फोर्ट विलियम परिषद के पहले अध्यक्ष थे। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट सभी लोग एक बार इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। अभी बहुत कम लोग जुड़े हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ना है दोस्तों। सबसे पहले वीडियो शेयर करिए फटाफट। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किसने पिंडारियों को दमन करने के लिए अभियान शुरू किया था? किसने पिंडारियों को दमन करने के लिए अभियान शुरू किया था? बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, टफ क्वेश्चन भी है। चलिए, एक्सीलेंट, बहुत अच्छा प्रयास, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हेस्टिंग। बहुत बढ़िया, सभी का राइट आंसर है। पिंडारियों को दमन करने के लिए अभियान किसने शुरू किया था? हेस्टिंग ने। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है हमारा, पोर्क किसके मांस को कहा जाता है? किसके मांस को पोर्क कहा जाता है? बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने है। चलिए, well done, option B correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारा, भारतीय कपड़े का सब, भारतीय कपड़े का बड़ा आयातक देश कौन सा है? यानी कि भारतीय कपड़े का सबसे बड़ी इंपोर्ट कंट्री कौन सी है? इंपोर्ट कंट्री बताना है आपको, बताइए फटाफट से, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। वेल डन दोस्तों, बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी अमेरिका, ठीक है, भारतीय कपड़े का सबसे बड़ा आयातक देश अमेरिका है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अंग्रेजों के साथ सहायक संधि किसने की थी? अंग्रेजों के साथ सहायक संधि यानी कि सब्सिडियरी ट्रिटी, सहायक संधि को इंग्लिश में कहते हैं सब्सिडियरी ट्रिटी, अंग्रेजों के साथ किसने की थी?
वेरी नाइस, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। रेलवे एसएससी एग्जाम में ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, बाजीराव द्वितीय। ठीक है, ऑप्शन सी बाजीराव द्वितीय। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपके स्क्रीन पर है। भारतीय क्रांति की मां के रूप में कौन विख्यात है, यानी कि mother of the Indian revolution. बताइए जल्दी से बताइए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया। ऑप्शन डी भीकाजी रुस्तम कामा, सभी लोगों ने राइट आंसर दिया, भीकाजी रुस्तम कामा। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, कल्प योजना का संबंध किस राज्य से है? कल्प योजना का संबंध किस राज्य से? पाँच सेकंड का टाइम आपको हर क्वेश्चन में दिया जाता है, बताइए। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यूपी से, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, लाल क्रांति का संबंध किससे है? लाल क्रांति यानी कि रेड रेवोल्यूशन का संबंध किससे है? इसका राइट आंसर बताइए फटाफट से, लाल क्रांति का संबंध किससे है? बहुत बढ़िया दोस्तों, काफ़ी अच्छा है, आप लोग लास्ट तक बने रहे इस क्विज में। पचास क्वेश्चन है, लास्ट में आपको अपना आंसर भी बताना है, पूरा स्कोर बताना है, ठीक है। चलिए बताइए फटाफट से, बहुत बढ़िया, ऑप्शन बी मीट प्रोडक्शन, लाल क्रांति। अच्छा, दूध उत्पादन के लिए कौन सी क्रांति है? श्वेत क्रांति का संबंध किससे? दूध उत्पादन से, यानी कि व्हाइट रेवोल्यूशन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की थी? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बताइए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की थी? आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं चार, बताइए, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। वेरी गुड, वेरी गुड दोस्तों, वेल डन। चलिए ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा, 1897 में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह आपकी स्क्रीन पर, एचआईवी द्वारा होने वाले रोग का कौन सा नाम है? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है एचआईवी का, बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, एड्स। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगभग कितने दिनों का समय लगता है? पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगभग कितने दिनों का समय लगता है? लड्डू क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बताइए, बहुत बढ़िया, इसमें तो आप लोग मिस्टेक नहीं करेंगे। चलिए ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, three sixty five point two five दिन, यानी कि ऑप्शन भी इसका करेक्ट हो जाएगा, लगभग तीन सौ पैंसठ दिन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गंगा के मैदान पर पुरानी कछारी मिट्टी को क्या कहलाती है? गंगा के मैदान पर पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? चलिए ज्योग्राफी क्वेश्चन है, इंडियन ज्योग्राफी का, बताइए फटाफट से। चलिए very good, option B correct हो जाएगा, बांगर, ठीक है, बांगर जो है पुरानी कछारी मिट्टी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, सन्यासी विद्रोह कहाँ हुआ था? सन्यासी विद्रोह यानी कि सेंट्स रेवेलियन कहाँ हुआ, बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, छोटा नागपुर, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगर अभी जो स्टूडेंट नए जुड़े रहे हैं आपको बता दें, डेली शाम को सात बजे ये लाइव टेस्ट शुरू होता है, जिसमें पचास क्वेश्चन रहते हैं, आपको टाइमिंग याद रखना, जिसका नाम है GK Booster Test. आप लोग डेली पार्टिसिपेट करें। अगर आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं है, जो नए स्टूडेंट जुड़े हैं प्लीज़ एक बार इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपका मोटिवेशन, आपका ये लाइक हमें काफ़ी मोटिवेट करता है। और अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया दोस्तों, काफ़ी कम स्टूडेंट अभी लाइव जुड़े, प्लीज़ एक बार शेयर कर दीजिए वीडियो को फटाफट से।
जल्दी शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपके स्क्रीन पर, हितोपदेश के लेखक कौन है? बताइए, हितोपदेश के राइटर कौन है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। Narayan Pandit, option C correct है, नारायण पंडित। बाणभट्ट की एक बहुत फेमस बुक है, बताइए, बाणभट्ट की एक प्रसिद्ध बुक है कादम्बरी। कादम्बरी के रचयिता कौन है? बाणभट्ट। पंचतंत्र किसके द्वारा लिखा गया है? पंचतंत्र ये विष्णु शर्मा के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आपके स्क्रीन पर है। विक्रम संवत का प्रारंभ हुआ था? विक्रम संवत का प्रारंभ हुआ था जो कि राजा विक्रमादित्य द्वारा शुरू किया गया था। कब शुरू किया गया था ये विक्रम संवत? बहुत बढ़िया, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, फिफ्टी सेवन ईसा पूर्व में, ठीक है, विक्रम संवत। देखिए जो भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर है वो किस पर संवत पर आधारित है? ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। भारत का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है किस संवत पर आधारित है? चलिए बहुत बढ़िया, शक संवत पर, ठीक है, शक संवत पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? किसके शासनकाल में जो मराठा प्रमुख संभाजी इनकी हत्या कर दी गई थी? बताइए फटाफट से। वेल डन दोस्तों, काफ़ी लोग, काफ़ी स्टूडेंट राइट आंसर दे रहे हैं, जो नहीं दे पा रहे हैं आप लोग डेली practice paper लगाइए, आपका स्कोर अच्छा हो जाएगा, ठीक है। सारे एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, औरंगजेब। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी ने हत्या कर दी गई थी? तो इनकी हत्या कर दी औरंगजेब के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपके स्क्रीन पर है। शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया था? बताइए, ट्वेंटी फाइव नंबर का आंसर बताइए फटाफट से। एक्सीलेंट एफर्ट, काफ़ी अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप लोग, जुड़े रहिए लास्ट तक और लास्ट में अपना स्कोर भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए, वेरी नाइस, पुरंदर की संधि, ठीक है, पुरंदर की संधि, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स आपकी स्क्रीन पर है। संसद का अधिवेशन कौन बुलाता है? जल्दी से बताएंगे, संसद का अधिवेशन कौन बुलाता है? चलिए बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रपति, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपकी स्क्रीन पर है। किस एक, किस एकमात्र उपराष्ट्रपति की मृत्यु पद पर आसीन रहते हुए हुई है? एकमात्र ऐसे उपराष्ट्रपति जिनकी मृत्यु पद पर रहते हुए हो गई है, बताइए। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, सभी लोग राइट आंसर दे रहे हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, कृष्णकांत जी, ठीक है, option D Krishnakant. Question number twenty seven आपके स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन लोकसभा की कार्यवाही में भाग तो ले सकता है किंतु मतदान नहीं कर सकता है, यानी कि लोकसभा में पार्टिसिपेट कर सकता है कार्यवाहियों में परंतु वोट नहीं डाल सकते, कौन है ऐसा बताइए। चार ऑप्शन आपके सामने है, काफ़ी कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन है ये, जल्दी से बताएंगे। चलिए बताइए फटाफट से दोस्तों। तो ये है ऑप्शन है अटॉर्नी जनरल। भारत के वर्तमान में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? वर्तमान में भारत के अटॉर्नी जनरल कौन है, बताइए फटाफट से। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। के के वेणुगोपाल जी हैं, ठीक है, के के वेणुगोपाल वर्तमान में भारत के अटॉर्नी जनरल हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है। अच्छा एक क्वेश्चन बताइए, भारत के पहले अटॉर्नी जनरल कौन थे?
भारत के पहले अटॉर्नी जनरल कौन थे? चलिए इसका आंसर हो जाएगा एम सी सीतलवाड़। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आपको ऐसी फैक्ट मैं बताता रहता हूँ, तो आप डेली टेस्ट जरूर पार्टिसिपेट कर, किया करें। टाइमिंग सेवन पी एम शाम को। हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप आपको बताना है कौन सा है। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा गया है। जितने भी क्वेश्चन दोस्तों पिछली परीक्षाओं से लिए गए हैं, यानी कि जो पिछले वर्ष की परीक्षा में पूछे गए सारे टेस्ट ये टेस्ट पेपर में मैं ऐड करता हूँ। बहुत बढ़िया, ऑप्शन है मेडागास्कर। वे, वेल डन दोस्तों, बहुत अच्छा आप लोग प्रयास कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं? शंकुधारी वन कहाँ पाए जाते हैं, यानी कि कॉन्फेरस फॉरेस्ट, ये कहाँ पाए जाते हैं? चलिए बताइए। Very good, option B option B correct हो जाएगा, शीत शीतोष्ण क्षेत्र में। ठीक है, शीत शीतोष्ण क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपके स्क्रीन पर है, विश्व का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन सा है? वर्ल्ड का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन सा है? बताइए फटाफट से। चलिए very nice, option C right, Zaire. Question number thirty two है, हरिहर और बुक्का ने किसके शासनकाल में विजयनगर की स्थापना की थी? बताइए फटाफट से, हरिहर और बुक्का ने किसके शासनकाल में विजयनगर की स्थापना की थी? बताइए दोस्तों फटाफट। और वीडियो अगर आप अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट से सभी लोग एक बार इस वीडियो को लाइक कर दें फटाफट से, और अगर आप इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो फटाफट से शेयर कर दीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, बहुत बढ़िया, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, सभी स्टूडेंट राइट आंसर दिए थे, मोहम्मद बिन तुगलक। हरिहर और बुक्का किसके शासनकाल में विजयनगर की स्थापना की थी? Muhammad bin Tughlaq. Question number thirty three है हमारा, दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? बताइए फटाफट से। चलिए वेल डन, एक्सीलेंट, बहुत सही दोस्तों, ऑप्शन सी बहलोल लोदी। ठीक है, Bahlol Lodi. Question number thirty four है, गुरुमुखी लिपि का आरंभ किसने किया था? बताइए फटाफट से, गुरुमुखी लिपि का आरंभ किसने किया था? वेरी गुड, चलिए गुरु अंगद जी। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है हमारा, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ये क्वेश्चन दोस्तों एसएससी, रेलवे और अन्य एग्जामों में बहुत बार पूछा गया है। चलिए एक्सीलेंट, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, अनाईमुदी। ठीक है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुदी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, मकाऊ देश की मुद्रा का क्या नाम है? मकाऊ देश की करेंसी का क्या नाम है? चलिए चलिए बहुत सिंपल क्वेश्चन, ऑप्शन बी पटाखा, ऑप्शन बी पटाखा। Question number thirty seven, Suez नहर किस देश में स्थित है? स्वेज नहर जो है किस देश में स्थित है? स्वेज कैनल किस देश में स्थित है ये? चलिए ये स्थित है मिस्र में। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं, चाय के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? चाय के लिए सर्वाधिक उपयुक्त सॉइल कौन सी है?
चलिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है ये, फटाफट से बताइए। बहुत बढ़िया दोस्तों, चलिए ऑप्शन बी लेटराइट मिट्टी, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, लेटराइट मिट्टी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है हमारा, देखिए किस चार्टर अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा है? किस चार्टर अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बताइए इसका आंसर, सभी लोग आंसर राइट देंगे। चलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, option A. Question number forty है आपकी स्क्रीन पर, किस एक्ट के द्वारा द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया? किस एक्ट के द्वारा द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया है? बताइए फटाफट से। चलिए बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर, 1935 ईस्वी, इसके तहत जो है द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, 1935 एक्ट के तहत द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया था। द्वैत शासन प्रणाली को डीआई डीआकी बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, डीआकी। अगर आप दोस्तों पहली बार जुड़ रहे हैं चैनल पर तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी डेली शाम में ये टेस्ट मिलता रहे। टाइमिंग आपको पता है शाम को डेली सात बजे। वर्तमान में समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? समवर्ती सूची यानी कि कंकरेंट लिस्ट, तीन सूचियाँ, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। समवर्ती सूची एक ऐसी सूची होती है जिसमें केंद्र और राज्य सरकार दोनों इसमें वर्णन कर सकती हैं। चलिए तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिफ्टी टू। वर्तमान में समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? Fifty two. Question number forty two आपके स्क्रीन पर है, राष्ट्रीय गीत का गाने का समय कितना है, टाइमिंग कितनी है इसकी, बताइए फटाफट से। राष्ट्रीय गीत, चलिए बहुत बढ़िया, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है ये, सिक्सटी फाइव सेकेंड टाइम होना चाहिए, ठीक है, राष्ट्रीय गीत गाने का। अगला क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद का समय काल क्या कहलाता है? संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद का समय क्या कहलाता है? चलिए बताइए फटाफट से, पॉलिटी का क्वेश्चन है ये, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बताइए। धीरे धीरे मैं क्वेश्चन को जो लेवल है वो टफ करता चलूँगा, जैसे जैसे ये टेस्ट पेपर आगे बढ़ेगा तो आप लोग डेली शाम को ज़रूर पार्टिसिपेट करें दोस्तों। बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया, शून्यकाल, ऑप्शन बी शून्यकाल। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, प्रथम ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी? प्रथम ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई थी, बताइए जल्दी से। बहुत बढ़िया, दो अक्टूबर 1975 को प्रथम ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ स्थित है? सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ स्थित है? चलिए बताइए जल्दी, सिक्योरिटी पेपर मिल। बहुत बढ़िया दोस्तों, वेरी गुड, होशंगाबाद में, ठीक है, option C. Question number forty six है, निम्न में से कौन प्रत्यक्ष कर नहीं, यानी कि डायरेक्ट टैक्स नहीं है, इनमें से कौन ऐसा है जो डायरेक्ट टैक्स नहीं है? चलिए ऑप्शन डी बिक्री कर, ठीक है, बिक्री कर ये इनडायरेक्ट टैक्स है। अगला क्वेश्चन है, जल में ध्वनि की चाल कितनी होती है? जल में ध्वनि की चाल कितनी होती है, बताइए फटाफट से। जल में ध्वनि की चाल, वेरी नाइस, सभी लोग राइट आंसर दे रहे हैं, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, एक किलो कैलोरी कितने जूल के बराबर है? एक किलो कैलोरी कितने जूल के बराबर है? आपके पास स्क्रीन में चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताइए फटाफट से। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, सभी लोग राइट आंसर दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, पारा कितना तापमान पर जमता है? पारा कितना तापमान पर जमता है? साइंस में कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
चलिए राइट आंसर हो जाएगा option A minus thirty nine degree Celsius पर। लास्ट क्वेश्चन है, यूरिन का पीएच वैल्यू कितना होता है? लास्ट क्वेश्चन है ये, यूरिन का पीएच वैल्यू कितना होता है? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, ऑप्शन बी यानी 4.8 से लेकर 8.4 तक रहता है यूरिन का पीएच वैल्यू, ठीक है। चलिए तो ये थे हमारे 50 प्रैक्टिस से सभी लोग स्कोर अपना कमेंट बॉक्स में देंगे। डेली टाइमिंग याद रखेंगे, डेली शाम को सात बजे GK Booster Test का टाइम होता है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, और जीके ब्रह्मास्त्र PDF जरूर परचेज कर लें, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, सभी एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए अपना ध्यान रखें, जय हिंद, जय भारत।